बुल को कहते हैं बैल और बैर को कहते हैं भालू। इस शायरी के साथ करते हैं अपना वीडियो चालू। बहुत ही बकवास हो गई है, लेकिन फिर भी दोस्तों आप सभी का एक और बार स्वागत है ASKAK, जहां पर ट्रेडिंग और Investing रिलेटेड आपके सवालों का जवाब मैं यहां पर देता हूं। जी हां, कमेंट्स में आपको केवल अपने सवाल लिखने रहते हैं और फीस सिंपल सी है, टेन थाउजेंड लाइक्स। इसके बाद तो कोई बहाना नहीं चलेगा कि भैया हमारे पास पैसा नहीं है कि हम किसी का वेबिनार करें, वर्कशॉप करें। मत करो भैया, हम फ्री में आपको आंसर दे देंगे। तो मेक श्योर लाइक्स में कंजूसी मत कीजिएगा। तो चलिए आज के दिन थोड़ा हेल्दी करेले की सब्जी खाते हुए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
पूछो जरा पूछो।
वेल, सबसे पहला सवाल पूछा है मार्केट डेप्थ भाई साहब स्लैश बहन जी ने, क्योंकि मुझे नहीं पता ये भाई हैं कि बहन है, लेकिन इनका सवाल सिंपल सा है कि यार ये जो बैंक निफ्टी होती है तो बैंक निफ्टी की स्ट्रेंथ और वीकनेस हम कैसे फाइंड आउट करें, how do we identify. Well देखिए मैं क्या करता हूं, मैं उस बेसिस पे बताता हूं। H D F C bank, I C I C I bank, Axis bank, S B I, Kotak, IndusInd bank, ये कहीं ना कहीं मेरे सेटअप के वॉच लिस्ट में हमेशा होते हैं। स्वाभाविक सी बात है, आप पूछोगे भैया यही बैंक क्यों है, आप क्यों कैनरा बैंक क्यों नहीं रख रहे हो, आप क्यों पीएनबी नहीं रख रहे हो, इसका मतलब क्या उनमें ट्रेड नहीं करता हूं? बिल्कुल करता हूं। जब मेरे को अपॉर्चुनिटी मिलती है, ब्रेकआउट मिलता है, ब्रेकडाउन मिलता है टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे, वहां पर मेरे चार्ट पर सिग्नल बनता है तो मैं जरूर लेता हूं। लेकिन फिर केवल ये पांच छह स्टॉक्स क्यों? सिंपल सा आंसर है, H D F C bank का बैंक निफ्टी में वेटेज है ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास, आईसीआईसीआई बैंक का है ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास, एक्सिस बैंक का करीब करीब ट्वेल्व परसेंट के आसपास, एसबीआई की अगर मैं बात करूं तो टेन परसेंट के आसपास और कोटक बैंक का टेन परसेंट। मोटा मोटी अगर इन्हीं पांच छह बैंक्स को मिला दो तो अस्सी परसेंट वेटेज हो जाता है बैंक निफ्टी। तो सबसे पहली चीज बरखुदार ये समझो कि आपको भी ये वॉच लिस्ट में रखना पड़ेगा। पचास साठ हजार रुपए के वर्कशॉप में भी ये सिंपल सा हैक नहीं बताते जो मैं आपको फ्री में बता रहा हूं, तो लाइक कर देना, क्योंकि ये स्टॉक्स जिस प्रकार से मूव करेंगे कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी वैसे ही मूव करेगा। तो आप एक चीज नोटिस करना, जब भी बैंक निफ्टी बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग मूव देता है किसी भी डायरेक्शन में, यूजुअली इनमें से ही कोई स्टॉक होता है जो लेके चले जाता है। इसका मतलब क्या, जो बारह स्टॉक्स में बाकी स्टॉक्स हैं, जो छह पांच छह स्टॉक्स बच गए हैं, वो उतने वैल्यू के नहीं, उनकी परसेंटेज वेटेज कम है। अगर बैंक निफ्टी को कभी कभार मैनेज करना रहता है कि निफ्टी में स्ट्रेंथ है लेकिन बैंक्स के लिए बुरी खबर है, तो वो क्या करते हैं, ऑपरेटर दल ऑपरेटर दल नीचे के छह स्टॉक्स को किसी तरह मैनेज कर लेते हैं, because ऊपर वाले तो निफ्टी के भी कॉन्स्टिट्यूएंट से कहीं ना कहीं वहां पर प्रेशर पड़ेगा। तो पहला तरीका हो गया इन स्टॉक्स की टेक्निकल एनालिसिस आप समय समय पे कीजिए।
दूसरी चीज आपको देखनी पड़ेगी global cues. Why global cues are important? Because historically ये देखा गया है कि जब भी यूएस बाजार गिरते हैं, जब भी ग्लोबल मार्केट्स मेल्टडाउन होते हैं, तो उसका इफेक्ट सबसे ज्यादा दो सेक्टर्स पे पड़ता है। एक होता है बैंक निफ्टी, दूसरा होता है आईटी इंडेक्स। तो जब भी वहां पर प्रेशर पड़ता है, ये लोग भी थड़ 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 करके गिरना शुरू हो जाते हैं। और इसीलिए एनी डे आपको देखना पड़ेगा, अगर ग्लोबल क्यूज बहुत ज्यादा वीक हैं तो आपके बैंक्स वीक होंगे। अगर ग्लोबल क्यूज बहुत अच्छे हैं, स्पेसिफिकली वहां के फाइनेंशियल्स ने भी अच्छा परफॉर्म किया है ना, तो आपके बैंकिंग स्टॉक्स भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। नेक्स्ट आपको एक देखना पड़ेगा ट्रिगर डेज। देखिए देखिए यूजुअली बैंक्स मूव करते हैं, मैसिव मूव दिखाते हैं ट्रिगर डेज। ट्रिगर डेज क्या होगा, जैसे निर्मला सीतारमन जी आ गई हैं, उन्होंने कोई स्पीच दे दी, बजट डे हो गया, या फिर उसके बाद हमारे मोदी जी ने आके कुछ बैंकिंग या फाइनेंशियल इंडस्ट्री के लिए बोल दिए। ये होता है ना ट्रिगर डेज। यूजुअली क्या होता है कि अगर कभी भी शेयर बाजार में मेजर इंडेक्स, ध्यान से सुनिएगा, कभी भी मेजर इंडेक्स किसी रेंज में बहुत समय तक पैक्ड रहता है ना, ये ट्रिगर वाले दिन ही इसको ऊपर ले जाते हैं। और बाय द वे ये सारे ट्रिगर डेज कब होते हैं, कैसे होते हैं, ये सारी चीजें अपने चैनल पे आपको टाइम टू टाइम पता चलती है, तो इसलिए सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा। एंड फाइनल जो चीज होती है वो होती है सेटअप्स। देखिए आपका जो खुद का सेटअप होता है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिसके बेसिस पे आप यहाँ पे जज कर सकते हो। मैं भी कुछ सेटअप सिखाता हूँ, जैसे दिसंबर के वेबिनार में सिखाऊंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी प्रकार से आपको अपने सेटअप पे भरोसा रखना पड़ेगा। तो strength weakness, top five to six stocks देखो, ग्लोबल क्यूज देखो, ट्रिगर के वेट करो और अपना सेटअप देखो, एज सिंपल एज दैट. चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ। जयेश जी, जयेश जी पूछते हैं, टेलीग्राम के बैंकिंग कॉल्स पे, बैंक निफ्टी कॉल्स पे भरोसा करना चाहिए या लेना नहीं चाहिए? तो सबसे पहले तो मुझे ये समझ में नहीं आई है मुझ पे टारगेटेड है। अगर मुझ पे है तो दोस्त बता दूं कि मेरे नाम पे काफी फर्जी टेलीग्राम चैनल चलते हैं जो बैंक निफ्टी बैंक निफ्टी के कॉल्स देते हैं। मेरा केवल एक पब्लिक टेलीग्राम चैनल जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, और इसके अलावा रीगी पे हमारा प्रीमियम सर्विस चलता है, जिसके बारे में आप जो Twitter विटर पे रहते हैं वो देखते होंगे, काफी लोग तारीफ करते हैं कि सर आपके कारण पैसे बन रहे, पैसे बन रहे। इसके अलावा मेरा कोई नहीं है। प्रीमियम ग्रुप पे भी मैं चार्ट शेयर करता हूं, वहां पे मैं क्या ट्रेड कर रहा हूं, लाइव ट्रेड विथ टर्मिनल भी बहुत बार वहां पे शेयर करता हूं, तो ये उन लोगों के लिए उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो जनरल आंसर जयेश जी, अगर आप पूछते हो कि टेलीग्राम वालों के बैंक निफ्टी कॉल्स पे क्या हमें बिलीव करना चाहिए, तो आंसर इज नो. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मुझ पे बिलीव करो, मैं तो कहता हूं किसी पे भी बिलीव मत करो। क्यों? तीन चीजें हैं। ट्रेडिंग एक ऐसी चीज है ना जो स्पून से फीड नहीं की जा सकती। देखिए क्या होता है, बाकी सारी चीजों में देखा जाए आप बहुत सारी चीजें, जैसे आपको इंग्लिश सीखनी है, आपको मैथ्स सीखना है, आपको साइंस सीखना है, इसके लिए आपको स्पून फीडिंग करी जाएगी तो भी आप कुछ हद तक सीख जाते हो। ट्रेडिंग में बिकॉज माइंडसेट और साइकोलॉजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो ये नहीं होता। दूसरा चीज, मैंने आज तक किसी भी मिलियनर को नहीं देखा या फोर्ब्स लिस्ट के किसी व्यक्ति को नहीं देखा जिसने किसी भी टेलीग्राम के बैंक निफ्टी कॉल्स पे बाय सेल करके पैसा बनाया। इसलिए हम भी व्यूज देते हैं कि यार मेरा व्यू बन रहा है मेरे सेटअप के बेसिस पे, मैं कभी भी कोई कॉल्स नहीं देता हूं। नेक्स्ट चीज, अगर आपको करना भी है ज्वाइन कभी किसी का, तो आप याद रखिए आप रेशनल के हिसाब से समझिए। जैसे मैं प्रीमियम ग्रुप पे बताता हूं कि ये चीज क्यों कर रहे हैं, क्यों हुआ हमको इस पे फायदा, वो ज्यादा जरूरी है ताकि कल को चल के आप इंडिपेंडेंट हो सको। तो आप कहीं पर भी अगर ज्वाइन भी करते हो किसी का टेलीग्राम चैनल कॉल लेने के लिए, सिर्फ कॉल लेने पैसे के लिए मत करो, उसमें तो आप डूब जाओगे। आपको देखना ये। और एक चीज मैं आपको बताता हूँ interesting, 90% of these cases में ना ये टेलीग्राम वाले खुद ट्रेड ही नहीं करते। बुरा लग रहा होगा लेकिन ये सच्चाई है, उन्होंने आज तक कभी ट्रेड ही नहीं किया। इनफैक्ट मैं आपको कहूंगा कि बहुत बार जब आपको ऐसे स्टेटमेंट सुनने मिलते हैं ना कि यार हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो तो आपका सारा लॉस रिकवर कर देंगे, हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो तो 100% एक्यूरेसी है, लास्ट डेट पे अगर आपने ज्वाइन किया तो 99% एक्यूरेसी है। इन सारी चीज़ों पे मत पड़ना, 99% 100% एक्यूरेसी होती नहीं है। नेक्स्ट चीज़ है, अगर कोई गारंटीड रिटर्न बोल रहा है तो उसको मत करना। और नेक्स्ट चीज़ आपको ये चीज़ समझिए, तो ये चीज़ों का आप ध्यान रखो। और मैं कोशिश आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जितना हो सके आप इंडिपेंडेंट बनिए, लोगों से सीखिए लेकिन इंडिपेंडेंट बनिए। अब आते हैं फाइनल पर बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। अभी तक दोस्तों आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर लो और अपना क्वेश्चन कमेंट्स में लिख दो। शुभम जी, ओ हो हो हो, शुभम जी ने तो ना जाने कितने यंगस्टर्स के दुखती रग पे हाथ रख दिया। भैया यार Parents मानते नहीं है, जुआ है ऐसा कहते हैं, Parents को convince कैसे किया जाए कि ये सट्टा नहीं है। अपनी कहानी बताता हूँ, काफ़ी सारे लोगों को शायद पता होगी, नए लोगों को नहीं पता है। तो मैंने बहुत इनिशियल ऑफ द करियर में मैंने कुछ ब्रीफ मोमेंट ऑफ टाइम के लिए नौकरी करी। क्यों? क्योंकि उसके बैक स्टोरी कुछ इंटरव्यूज़ में है, नहीं देखा है तो मैं आने वाले किसी एपिसोड में बना दूंगा अगर आप लोग डिटेल में जानना चाहते हो। तो लॉन्ग स्टोरी को थोड़ा शॉर्ट करते हैं। अब क्या होता है कि मैं ऑलमोस्ट 6-8 महीने बाद अपने घर आता हूँ, एक टैब देता हूँ Parents को, टाइटन की घड़ी देता हूँ, उसके बाद घर के लिए डेकोरेशन की काफ़ी सारी चीज़ें लेके आता हूँ। मतलब मोटा मोटी करीब करीब उस समय भी, मतलब काफ़ी साल हो गए उस चीज़ को, उस समय पे करीब करीब fifty to sixty thousand rupees के गिफ्ट लेके आता हूँ। गिफ्ट्स, ठीक है, सिर्फ पचास साठ हज़ार के गिफ्ट्स। तो घर वाले बोलते हैं अरे वाह यार क्या बात है, मतलब उनको पता नहीं है मैंने जॉब छोड़ दी। हाँ, वो बोलते हैं अरे क्या बात है, प्रमोशन हो गई है, बोनस लग गया, क्या हुआ? तब मैं बोलता हूँ यार पापा मम्मी सच बताओ तो मैंने नौकरी छोड़ दी। एंड they वाले क्या नौकरी छोड़ दी है? लेकिन वो झटका शायद उतना बड़ा नहीं था जो वो तब होता जब मेरे पास प्रूफ करने के लिए कुछ नहीं था। आगे चल के जब वार्तालाप करी तब मेरे पास प्रूफ ऑफ कंसेप्ट था कि ट्रेडिंग से मैंने एक्स वाई जेड अब बनाना शुरू कर दिया है और ये रिस्क मैं अपने ऊपर ले रहा हूं। उन्होंने ऑब्वियस सी बात है, जाहिर सी बात है, टोका था कि अरे अभी भी कुछ साल है, सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई कर लो, एग्जाम के लिए बैठ तो जाओ। मतलब देखिए यार, मैं एक नॉर्मल सीधा साधा फैमिली से आता हूँ, गोल्डन स्पून के साथ मैं पैदा नहीं हुआ। आज के युग में काफ़ी सारे मैं Twitter पे देखता हूँ, खुशी भी लगती है, काफ़ी सारे बच्चे जो ट्रेडिंग को प्रमोट कर रहे हैं, उनके घर वालों ने उनको 25 लाख 50 लाख रुपए ट्रेडिंग कैपिटल दिया। अपना ऐसा नसीब नहीं था भैया, अपन सिंपल इंसान है, खुद से सब कुछ किया है, खुद से ही सारी सोर्सेज ऑफ इनकम बनाते हैं, सब खुद करते हैं, तो वो बात अलग है। But anyways coming back to the point, मैं पॉइंट ये बताना चाहता हूँ कि Parents ना आपका कभी बुरा नहीं चाहते, आपका हित नहीं चाहते, वो हमेशा आपको सपोर्ट करना चाहते हैं। जब अपन यंग रहते हैं ना, यंग ब्लड टिल 23 24, ये चीज़ें समझ में नहीं आती है हमको। तो हमारे Parents अपने दुश्मन ही लगते हैं, अरे यार क्या पढ़ने के लिए बोल रहे हैं यार, अरे क्या यार ये तो समझते नहीं है, अरे ये तो इस युग के हैं ही नहीं। हमको बहुत बार ये थॉट आता है, लेकिन मानो ना मानो आपके Parents आपके लिए हमेशा कंसर्न्ड है। वो क्यों आपको ट्रेडिंग में जाना नहीं देना चाहते वो समझिए, बिकॉज ट्रेडिंग में काफी अनसर्टेनिटी है, उन्होंने कहीं से सुना होगा और एक डर रहता है। कोई भी अपनी बच्चे को, कोई भी अपने बच्चे को एक सर्टन एनवायरनमेंट में देखना चाहता है, और आज भी बहुत बड़े प्रूफ ऑफ कंसेप्ट उन लोगों के लिए नहीं मिले। आप खुद देखें टीवी पे कितने ट्रेडर्स का रेगुलर इंटरव्यू होता है। अदर देन मैं टीवी चैनल का रोज के टिप्स की बात नहीं करूं, interview it was only Rakesh Jhunjhunwala ji and Radha Kishan Damani ji, वो भी अभी डीमार्ट वाले फॉर्म में चले गए, तो उनको उस बेसिस पे किया जाता है। अदरवाइज आप देखोगे मोस्ट पीपल ये सिर्फ सोशल मीडिया ब्रैगिंग चलती है, आपको फ्रंट फेस पे इतने नहीं मिलते। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये कभी नहीं होगा, ये धीरे धीरे हो रहा है, अब हो रहा है, thanks to platforms like Economic Times, Money Control, TEDx, इस तरह जोश टॉक, अब धीरे धीरे करके ये उभर रहे हैं। तो आपके घर वालों को भी ना वो माइंडसेट बनाने के लिए टाइम लगेगा। तो आपको सबसे पहले अपने आप को प्रूव करना पड़ेगा before you prove to your parents. पहले खुद ट्रेडिंग करके प्रॉफिट बनाओ। आप बोलोगे मेरे पास पैसा नहीं है, घर वालों से पैसा मांग रहा हूँ, दे नहीं रहा, खुद कमाओ ना भाई। अगर इतने पैशनेट हो, डबल शिफ्ट करो, ट्यूशन पढ़ाओ बच्चों को, छह हज़ार रुपये लो महीने के, कि भैया मैं घर जाके पढ़ाऊंगा। आप जाके अपना फ्रीलांसिंग में काम करो, किसी के लिए डिजिटल मार्केटिंग की सर्विस प्रोवाइड करो, किसी को ग्राफिक्स का काम प्रोवाइड करो, किसी को वीडियो एडिटिंग प्रोवाइड करो। आपको ये खुद से एफर्ट लेना पड़ेगा भैया। दुनिया बड़ी क्रूर है, आके आपको स्पून फीड नहीं करने वाले, ले ले बेटा तेरे को एक लाख रुपए चाहिए, ले क्यों देगा कोई स्ट्रेंजर, क्यों देगा आप बताइए ना। वो भैया जो भी स्ट्रेंजर है उसको भी अपना परिवार देखना, उसके गोल्स है, उसके मोटिव है। वो एक लाख रुपए चाहिए तो वो आईफोन से लेगा क्योंकि उसको वो पसंद है, वो आपको क्यों देगा। तो सबसे पहली चीज शुभम ध्यान से सुनिए, आपको ये सब मत सोचो Parents अभी convince नहीं हो रहे, अपने आप को पहले प्रूव करो कि क्या सही में आप अच्छे ट्रेडर हो। उसके लिए अपना कंसिस्टेंसी पे ध्यान दो, भले ही दस हज़ार का कैपिटल हो, बीस हज़ार, अपने पास एक प्रूफ ऑफ बैकिंग रखो। उसके बाद अगर पैसे नहीं है तो साइड इनकम करो, थोड़े साल नौकरी भी कर लोगे ना। देखो कभी कभार शेर को भी ना एक पंजा पीछे लेना पड़ता है बिफोर दे अटैक, ताकि वो शिकार को सही तरीके से पकड़ सके। तो आपको ये चीज़ समझनी है, कभी कभार कभी कभार मार्केट आज भी है, कल भी रहेगा, दस साल बाद ये, बीस साल, चालीस साल, अगर आप तीन साल थोड़ा पुश भी कर दोगे ना अपना प्रोग्राम, तो मार्केट कहीं नहीं जाना, अपॉर्चुनिटी कहीं नहीं जानी है। बैंक निफ्टी इधर ही है, जुआरी इधर ही है, निफ्टी इधर ही है, सब कुछ इधर ही है, आपका अभिषेक भाई भी इधर ही है आपको गाइड करने के लिए। तो आपको क्या करना है, एक स्टेप पीछे लो, आप थोड़ा कमाओ।
अपने आप को प्रूव करो। ट्रेडिंग का इनकम जब आपके एग्जिस्टिंग इनकम सोर्स से ज़्यादा बढ़ रहा है तब जाके एक बार Parents से बात करो, और Parents अगर तब convince नहीं हो रहे तो अपने आप को ये चैलेंज दो कि तीन साल के अंदर अपने आप को इस मुकाम में पहुंचा दूंगा कि Parents भी मानेंगे। आपको क्या लगता है, ये जितने सारे यंग इंडियन बिलियनर्स की स्टोरी आप सुनते हो, उनके घर वाले चाहते थे वो बिजनेस करें, मैक्सिमम की स्टोरीज में हमारे ना इंडियन माइंडसेट बड़ा कंजर्वेटिव होता है, रिस्क टेकिंग अपटाइट होती नहीं है, सच बोल रहा हूँ ये वाली चीज़, तो बहुत लोग मना करते। तो ये तो प्लीज़ या तो समय मांगो, अगर समय दे दिया कि भैया मेरे को दो साल, जैसे अभी ना मेरा कोटा वाला इवेंट था, तो मतलब आनंद भाई बुलाए थे, हाँ, मैंने किसी को नहीं बताया था, लोग अपने आप आए थे, कुछ बहुत सारे लोग आ गए, तो मेरे को घेर लिया था। तो एक बंदा ना बहुत टाइम से, वो शायद अभी ये वीडियो भी देख रहे होंगे, सर मेरे को ट्रेडिंग करनी है लेकिन ना मेरी दीदी convince नहीं हो रही है क्योंकि उनके ना मैंने दो लाख थोड़े से नीचे कर दिए हैं, मेरे पास है अभी भी फोर लाख कैपिटल, लेकिन वो बोलते हैं क्या ट्रेडिंग करूँ क्या ट्रेडिंग करूँ, आप एक बार बस बोल दो कि मुझे ना एक दो साल का और मोहलत दे दो। तो ये तो मैंने उनको रिकॉर्ड करके वहीं पे वो वीडियो दिया, इतने सारे लोग थे बट वो बेचारे इतने टाइम से बोल रहे थे, मैंने वीडियो में दिया कि आप टेंशन मत लो यार, आप ये चीज़ करो। जो लोग कोटा में आए थे वो लोग जानते होंगे जो ये वीडियो देख रहे कि ये वाला इंसिडेंट हुआ था। तो मैंने कहा था और मैंने उनकी दीदी को भी कहा कि बस इसको दो साल का टाइम दो, अगर दो साल में नहीं करता और ये कैपिटल और मत दो, ये चार लाख जो है इसी से करेगा, अगर नहीं करता है तो उसको लात मार के बोलना खुद नौकरी कर, खुद कमा और फिर खुद ट्रेडिंग कर, एक रुपया मत देना। मैंने ये उनको रिकॉर्डिंग पे बोला है। तो आपको ये चीज़ समझनी है यार शुभम, इंडियन Parents हैं, आपका अच्छा ही चाहते हैं, बुरा नहीं चाहते हैं, ठीक है। बोरो मत करो, किसी से मत करो, एक स्टेप पीछे लो, अपने ऊपर फोकस करो, अपने स्किल्स पे फोकस करो, अपने आप को उस मुकाम पे ले आओ। देखो इंडियन Parents भी सिक्योरिटी चाहते हैं और पैसा चाहते हैं। जिस दिन मेरे पास वो दोनों आ गया ना, घर वाले कुछ नहीं बोलते थे, ना घर वाले ना आपके साथ जो सहेली सहेले जो भी रहते हैं, महिलाएं जितनी भी रहती हैं, कोई कुछ नहीं कहेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो गया ये आंसर, बट ज़रूरी था क्योंकि आप में से काफ़ी सारे यंगस्टर्स का ये सवाल दिमाग पे होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.